तो गाईस यार आज की इस वीडियो में हम आपको UPBC पाइप की मदद से एक बहुत कमाल की गन बना कर दिखाने वाले हैं जिसकी मदद से आप एकदम परफेक्ट तरीके से निशान लगा लोगे और इसकी एक जलक तो आप वीडियो के सुरू में देखी चुके होंगे और ये गन हमारी एकदम रियल गन की तरह ही देखेगी और इसे आप पने घर पर आसाने से बना भी लोगे तो जादा टाइम वेस्ट न करते हुए चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो इस गन को बनाने के लिए सबसे पहले हमें इस्प्रे पैंट की ये खाली कैन लेना है और आप देख सकते हो कि इसमें बिल्कुल भी पैंट नहीं है एकदम पूरी दुरी किसे खाली है और आप इसके इस वाले हिससे को कट करके इसमें आधा इंची का ये खोल कर लेना है तो इसे हम 25000 हटोड़ी की मदद से कुछ इस टाइप से ठोप करके कट कर लेंगे तो इसे हम फटाफट से कट कर लेते हैं तब तक आप वीडियो को कर दीजिए लाइक और चेनल को कर लिज़े सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी आन कर लिया ताकि हमारी वीडियो आप तक पहुचे सब से पहले और आप देख सकते हो कि हमने इसे अच्छ तरीके से कट कर लिया है अब इसके अंडर तीन-च्छ पर कंचे भी होंगे तो उसे भी बाहर निकाल लिया है और अब हमारी कैन एकदम खाली हो चुकी है और अब इसके पीछे साइड में भी हमें आदा इंची का एक और होल कर लिय तो इसे भी हम 55 और हतोड़ी की मदद से कट करेंगे या फिर आप अपना दिमाग लगा करके इसे दूसरी तरीके से भी कट कर सकते हो और आप देख सकते हो कि हमने इसे कट करके इसमें एक होल कर लिया है अब इसके बाद हमें लेना है एक खाली प्लास्टिक की बोटल और इस बोटल की गर्दन यानि किसके कैप बाले हिस्से को कट कर लेना है तो इसे हम हेक्स अवलेट की मदद से कट करेंगे जो कि एकदम आसानी से कट हो जाएगी और इसे कट करने के वाद केन के पीचे वाले होल में इसे फिक्स कर देना है और फिर इसके चरोतरब एमसील लगा करके इसे अच्छे से चिपकाना होगा तो इसके लिए हमने एक एमसील को लिया है जो कि आपको मार्केट में 10 रुपे में असानी से मिल जाएगी और इसके अंदर दो एमसील निकलती है एक ब्लैक और एक वाइट दौनों को आपस में अच्छे तरह किसे मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के वाद इसके चरोतरब इसे लगाना है तो पहले हम इसके कैप को खुलेंगे नहीं तो हमारा कैप भी एमसील के साथ ही जाम हो जाएगा और कैप फूलने के वाद इसके चरोतरब एमसील को अच्छे तरह किसे लगा देना है ताकि हमारी जो बोटल की गर्दन है इसमें अच्छे तरह किसे फेक्स बनी रहे और उपड़ेना तो गाइस आप देख सकते हो कि हमने इसके चरोतरब एमसील को लगा दिया है अब इसे ऐसे ही सुखने देना है और इसके बाद हमें लेना है एक हाप इंज का यूपी बीजी पाइप जिसकी लंबाई है करीब 15 सेंटी मिटर और इस पाइप को कैन के आगे वाले होल में फेक्स कर देना है और फिर इसके चरोतरब एमसील लगा करके अच्छे से चिपका देना है ताकि हमारा पाइप इसमें अच्छे से फेक्स बना रहे उख़ेना तो हमने इसके चरोतरब एमसील को लगा दिया है अब इसे तीन चार घंटे के लिए ऐसे ही सूखने के लिए छोड़ देना है तो हमें तीन से चार घंटा हो चुका है और हमारी M.C.L. अच्छी तरी के से सूख चुकी है एकदम पत्थर बन गई है और इसी टाइप से इसके P.C.C. की भी M.C.L. सूख चुकी है तो अब हमें लेना है एक Harp Inch Kickstarter और इसे इस पाइप में fix करना है लेकिन उस से पहले हमें लेना है UPBC P.C. चिपकाने वाला glue और इसे इस पाइप के चार घंटाभ कोच इश तरी को चिपका देना है और फिर इसमे टी को fix कर कैंच दरी को से चिपका देना है और इसके बाद हमने एक pipe को लिया है जिसकी लंबाई है 50 cm और इसके एक सिरे में इस glue को लगा करके इसे T के दूसे वाले सिरे में fix कर देना है और इसके बाद हमने एक और pipe को लिया है जिसकी लंबाई है 10 cm और इसके दौना सुरह में इस glue को लगा देना है और फिर इसे T के न नीचे वाले सिरे में फिक्स करके चिपका देना है और इसके बाद हमने एक हाप इंज की endcap को लिया है और इसे इस pipe के दूसरे वाले सिरे में फिक्स करके अच्छे से चिपका देना है तो guys आप देख सकते हो कि हमारी gun 50% बन का त्यार खो चुकी है अब इस gun के लिए हमें एक सिगरेट वाला लाइटर और आपको नया लाइटर लेने की जुरूत नहीं है आप पुराना या खराब लाइटर ले सकते हो और इसके अंदर जो स्पार्क वाला लाइटर लगा रहता है उसे खोल करके निकाल लेना है और फिर हमें लेना है दो वायर और एक वायर को इस gap दे करके आपस में चिपका दिया है अब हम जैसे ही lighter को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर एक चिंगारी निकलती है और यह lighter हमारी gun की टिरगर का काम करेगा तो इसे अपनी gun की टिरगर की जगा पर fix करना है तो इसे fix करने के लिए यहाँ पर हम drill machine की मंदद से एक hole कर देंगे तो आप देख सकते हो कि हमने hole कर दिया है अब इसमें lighter को fix कर देना है और फिर इसके चारो तरफ MC लगा करके अच्छे से चिपका देना है ताकि हमारा lighter इसमें अच्छे से fix बना रहे तो गाइस आप देख सकते हो कि हमने इसके चारो तरफ MC को लगा दिया है अब इसके जो wire है इसे scan के अंदर side fix करना है तो इसमें हमने एक hole कर दिया है इस hole की मदद से दोनो wire को इसके अंदर side fix कर देना है ताकि जब भी हम lighter को प्रेस करें तो इसके अंदर side spark हो तो इसे हमने fix करके MC की मदद से अच्छे से चिपका दिया है और अब हमने लिया है एक half inch का UPBC pipe जिसकी लंबा है 20 cm और फिर हमने लिया है एक reducer जो की 1 inch से 1,5 inch का है और इसे इस pipe के एक सिरे में fix कर देना है और फिर हमने लिया है एक half inch का joint और इसे pipe के दूसे वाले सिरे में fix कर देना है और इसके बाद हमने half inch pipe से तो छोटे छोटे टोटे टोपडे कट कर लिये हैं और इन्हें इस pipe में कुछ इस तरी के से fix करके सुपर गुलू की मंदद से चिपका देना है और आप देख सकते हो कि यह हमारी गन का इसको बन का त्यार हो चुका है तो इसे अपनी गन की उपर side यहाँ पर fix कर लेना है और फिर इसमें सुपर गुलू लगा करके अच्छे से चिपका देना है और इसके बाद हमें लेना है एक screw और इसे क्या करना है कि अपनी गन के आगे side से करीब 3-4 इन छोड़ करके यहाँ पर कस करके fix कर देना है ताकि जब भी हम इसमें कंचा लोड करें तो हमारा कंचा यहाँ पर अटक जाए इससे अंदर side ना जाए तो guys आप देख सकते हो कि हमारी गन बन का त्यार हो चुकी है और आप इसकी look देख सकते हो कितनी अदम मस्त लग रही है तो चलिए फर हम इसकी testing देख लेते हैं कि यह कैसा work करती है तो चलिए फर अपनी studio से बाहर चलते हैं तो guys अभी हम आचुके हैं studio से बाहर तो चलिए फर अपनी गन को चला करके देखते हैं तो इसे चलाने के लिए सबसे पहले इसके cap को खोल लेना है और फिर इसमें हमें car wide का छोटा सा टुकडा डाल देना है और फिर इसमें हमें थोड़ा सा पानी को भी डालना होगा ताकि पानी और car wide दोनों आपस में अच्छी तरी किसे mix हो सकें और acetylene gas बन सके और फिर इसके cap को कस करके अच्छी से tight कर देना है और अगर आप इससे निसाना लगाना चाहते हो तो इसमें हमें एक कंचा को भी लोट करना होगा तो हम इसके आगे साइड से कंचा को लोट कर देंगे चोकि हमारा कंचा यहां पर fix हो चुका है और हमारी gun चलने के लिए एकदम ready है तो चलिए फिर हम इसे चला करके देखते हैं और आप देख सकते हो कि जो वोट ले रखी हुई है उसमें हम निसाना लगा करके देखते हैं कि हमारी gun कैसा वर्क करती है थ्री, टू, वन नाव वन तो गाइस आपने देखा कि हमने दो बार निसाना लगाया और हमारी gun ने दोनों ही बार एकदम परफेक्टरी के से निसाना को लगाया और आप बोतल की हालत देख सकते हो कि फूट कर एकदम चार-चार हो चुकी है और इसी से आपको अंदाजा हो गया होगा कि जो मारी gun है ये कितने दाप पाउरफूल है और आप मैंसे काफी भायों के मन में सवाल आ रहा होगा कि अगर इसमें ज़्यादा गयस बन जाएगी तो हमारी gun फट जाएगी तो मैं आपको बता दूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि अगर इसमें ज़्यादा गयस बन जाएगी तो ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी और हमारी gun चलीगी ही नहीं इसे चलने के लिए इसमें बराबर मात्रा में ऑक्सीजन और एसिटिलिन होनी चाहिए तब ही हमारी gun अच्छ तरीके से वर्क करेगी तो आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है और अगर आपको हमारी ये gun पसंद आई हो तो वीडियो के एक लाइज जरू कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को भी प्रेस कर लेना तो चलिए पर अगली वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए जय हैं जय भारत